एक छोटे से गाउं में एक बूढ़े व्यक्ति रहते थे। उनके पास एक बहुत ही खुबसूरत हिरन था, जिसे वे बहुत प्यार से पालते थे। एक दिन वे शिकार करने के लिए जंगल चले गए। वहाँ वे एक दिव्य हिरन को देखा, पर वे उसे शिकार करने के बजाए उसे देखते रह गए। वे बूढ़े व्यक्ति की नियती और उनके इमानदारी को देखकर दिव्य हिरन ने उन्हें आशीरवाद दिया और वहाँ से चला गया। इस कहानी से हमें यह सिखने को मिलता है कि कभी कभी इमानदारी और नेकी ही सबसे बड़ा धन होता है। इसके अलावा हर किसी को अपनी आत्मा की शांति के लिए दूसरों के साथ सहयोग करना चाहिए, बिना किसी को नुकसान पहुँचाए।